ਤੂੰ ਮੰਨਿਆ ਨਾ ਮਨ ਦਿਲਦਾਰਾ ਅਸਾਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਮੰਨਿਆ। ਤੂੰ ਮੰਨਿਆ ਨਾ ਮਨ ਦਿਲਦਾਰਾ ਅਸਾਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਮੰਨਿਆ।
हेलो गाइस, एपिसोड 19 तक की कहानी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि सेंग को पता चल जाता है कि सुई ही वो लड़का है जिस वजह से सेंग से वो स्कार हुआ था। आगे डॉक्टर सुई सेंग की वेडिंग सूट चूज करने जाता है और वहाँ सेंग भी आता है और वो भी सुई के रूम में ही चेंज करने जाता है। तो सेंग येलो कलर की टाई पहनता है तो सुई कहता है ये तुम पे सूट नहीं कर रहा है, पर सेंग सुई से रूडली बात करता है। तो सुई कहता है आज कुछ हुआ है, तुम्हारा मूड अच्छा नहीं है। तो सेंग कहता है मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो सुई कहता है तुम उस रात के लिए चिंता मत करो, रिलैक्स हो जाओ, मैं मेंगहुई को नहीं बताऊंगा, मैं इसे तुम्हारे लिए हमेशा सीक्रेट रखूंगा। तो सैंग कहता है ऑफकोर्स तुम सीक्रेट रखने में तो माहिर हो, क्या नहीं हो? क्या तुमने खुद के अंदर कुछ छुपा कर रखा है? आगे सुई उसे टाई ठीक करने को कहता है। वेल यहाँ इनका टसन देखने को मिलता है। वेल आगे सैंग कहता है इतने साल मुझे हमेशा लगता था तुम मेरे भाई जैसे हो, लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम एक दिन मेरे पीठ पर छुरा मारोगे। तो सुई कहता है मैंने भी हमेशा तुम्हें अपना ही माना है। तो सैंग कहता है ये डिफरेंट है, मैं तुम्हारा माइंड नहीं पढ़ सकता, कौन जानता है किसी की कमजोरी को कि वो सच बता रहा है या भ्रम बना रहा है। तुम कुछ कहोगे नहीं, तुम्हें लगता है मैं आसानी से बेवकूफ़ बन जाता हूँ, क्या तुमने नहीं किया? तो सुई कहता है तुम क्या जानते हो। तो सेंग उसे आईडी दिखाता है और कहता है इतने सालों में जब तुम मुझे यूनिवर्सिटी से मिले तो तुम्हें एक बार भी नहीं लगा तुम्हें सच बताना चाहिए, मैं तुम्हें दोबारा नहीं देखना चाहता। तो सुई उसका कॉलर पकड़ लेता और कहता है मैंने ये तुम्हारे लिए किया। तो सैंग कहता है पाखंडी, तुमने ये खुद के लिए किया, तुम एक सेल्फिश, लापरवाह और कायर हो, तो तुमने सारी जिम्मेदारी मेरे ऊपर डाल दी ताकि तुम इसे आसान बना सको। फिर इन दोनों की फाइटिंग देखने को मिलती है जो थोड़ी फनी भी होती है। आगे सैंग कहता है ये टाई हम दोनों को रिप्रेजेंट करता है, अब से हम नीचे डेगर्स में हैं और चला जाता है। वेल इधर वे वही सारे सामान को अपने जगह पे रख देती है कि तभी वहाँ सुई आता है और कहता है तो तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो वे वही कहती है मैं एक क्यूट केयरिंग लड़की का प्ले रोल कर रही हूँ, मैं सब ठीक कर रही हूँ। तो सुई कहता है अगर मुझे याद है ये तुम ही हो जिसने मेरा ऑफिस गंदा किया था, है ना? तो वे वही सुई के फेस को देखती है और पूछती है ये क्या हुआ, और मेडिसिन लाने जाती है। तो सुई कहता है कल लास्ट नाइट के बारे में। तो वे वही कहती है कल रात तुम बहुत बिजी थे, तुम्हें याद था, मैं समझती हूँ, मैं माइंड नहीं करना चाहती। तो सुई कहता है ज़्यादा मत सोचो। तो वे वही कहती है सॉरी मैं बहुत सेंसिटिव हो गई थी वो, इसलिए मैं पहले तुम्हारे लिए फॉरवर्ड थी और तुम्हारा कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला तो मैं बहुत इनसिक्योर हो गई थी, इसलिए मैंने कुछ गलत समझ लिया। I promise अब से मैं तुम्हें पूरा ट्रस्ट करूँगी। तो सुई कहता है हम दोनों की यही प्रॉब्लम है कि हम में ट्रस्ट की कमी है। पहले से ही सेंग और मेंगहुई का रिलेशनशिप डिफिकल्ट था और तुमने आग में घी डालने का काम किया और इसे और कॉम्प्लिकेटेड बना दिया। वेल यहाँ सुई को पता चल जाता है कि उस रात कुछ नहीं हुआ और वेवई को सब यहीं खत्म करने को कहता है। तो वेवई कहती है मैंने तुम्हें डेट किया बस एक दिन के लिए। वेल इधर जियांग सैंग को बताता है कि डॉक्टर सुई उससे मिलने आया। तो सैंग कहता है उसे रोको, अगर किसी ने भी आज उसे अंदर आने दिया तो मैं उसे फायर कर दूंगा।
तो जियांग कहता है, क्यों, क्या आप दोनों ने फाइटिंग की है? तो सैंग कहता है, नहीं। तो जियांग कहता है, ओ हाँ, मैंने आप दोनों को कभी भी इतने सालों में फाइटिंग करते नहीं देखा। तो सैंग कहता है, मैंने उसके साथ ब्रेकअप कर लिया। तो जियांग ये सुनकर चला जाता है। नेक्स्ट डे सैंग घर पर होता है तो वो खिड़की से देखता है कि डॉक्टर सुई घर के बाहर है। तो वो जियांग को कॉल करके कहता है, आज मैं घर से काम करूँगा तो फाइल्स घर पर भेज दो और लंच भी लेते आना। कुछ देर बाद जियांग आता है तो सैंग कहता है, तुम अकेले होना, और बाहर देखता है और जियांग को अंदर बुलाता है और कहता है, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, मेरे अपार्टमेंट में जो भी डॉक्टर सुई ने दिया उसे सब वापस कर दो। तो जियांग कहता है, मिस्टर सैंग ये डेटिंग जैसा नहीं है, तो आप क्यों चाहते हैं सारे गिफ्ट्स रिटर्न करना? कभी अगर ये डेटिंग होता तो भी आपको कोई ज़रूरत नहीं थी इन सब चीज़ों को वापस करने की। वो सोचते हैं कि आप कंजूस हैं। तो सैंग कहता है, मैं कंजूस हूँ, मैं जन्म से ही कंजूस पैदा हुआ था, ओके। तो जियांग कहता है, मिस्टर सैंग ऐसा मत कीजिए वरना इस अपार्टमेंट में कुछ भी नहीं बचेगा। तो सैंग कहता है, तुम मजाक कर रहे हो है ना, कितना उसने मुझे दिया है? तो जियांग कहता है, हंड्रेड थाउजेंड से भी ज़्यादा। और जियांग सैंग को समझाने की कोशिश करता है। तो सैंग कहता है, क्या उसने तुम्हें पे किया है? तो जियांग कहता नहीं। तो सैंग कहता है, फिर तुम उसकी साइड से क्यों बोल रहे हो? तो जियांग कहता है, अगर डॉक्टर सुई ने मुझे पेड किया होता तो मैं एक अपार्टमेंट ऑलरेडी खरीद लेता। वेल आगे जियांग को गुस्सा आ जाता है और वो सैंग को खूब सुनाता है और जाने लगता है। तो सैंग कहता है, मेरा वो मतलब नहीं था कि तभी वहाँ डॉक्टर सुई आता है। आगे डॉक्टर सुई सैंग को लंच और टाई देता है और कहता है, ये टाई तुम्हारी वेडिंग के लिए तुम पर अच्छा लगेगा, वरना तुम जो भी चाहे वो कर सकते हो। तो सैंग कहता है, मुझे नहीं चाहिए, इसे ले जाओ। तो सुई कहता है, हम दोनों उस दिन एक भीड़ में थे, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो मैं तुम्हें एक्सप्लेन नहीं किया। अगर तुम्हें मेरी माफ़ी की ज़रूरत है सैंग, I am sorry, मैं जानता हूँ मैंने माफ़ी मांगने में बहुत लेट कर दिया। अगर तुम सोचते हो कि ये काफ़ी नहीं है तो तुम रिक्वेस्ट कर सकते हो, मुझे बताओ कि मैं तुम्हारी क्षतिपूर्ति के लिए मुझे क्या करना चाहिए। तो सैंग कहता है, सुई तुम मुझे नीचा दिखा रहे हो, क्या मुझे इस माफ़ी की ज़रूरत है? तो सुई कहता है, तब तुम किस बात के लिए गुस्सा हो? तो सैंग कहता है, तुम इन सभी सालों में मेरे लिए बहुत अच्छे थे, क्या तुम मुझे एक भाई के रूप में सोच रहे थे या मेरी क्षतिपूर्ति कर रहे थे? ओ हाँ, ये तो तुम कई सालों से कर रहे थे, क्या हुआ, मुझे अब इसकी कोई परवाह नहीं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुमने मेंगहुई और मेरे साथ क्या किया। तुम्हें पता है अब मैं किस बारे में अधिक परवाह करता हूँ? जब भी मुझे हेल्प की ज़रूरत पड़ती थी तुम हमेशा मेरे साथ रहते थे, मेरे आगे, लेकिन तुमने मुझे कभी भी अपनी डिफ़िकल्टीज नहीं बताई। कभी कभी लोग मुझे कंजूस कहकर चिढ़ाते थे, लेकिन तुम वो अकेले थे जो इस बात का बुरा नहीं मानते थे। तुम भी एक सबटेल तरीके से मेरा सपोर्ट करने की कोशिश करते थे। मैं तुम्हें अपना भाई मानता था, लेकिन तुम सिर्फ मेरा क्षतिपूर्ति कर रहे थे। तो डॉक्टर सुई कहता है, सैंग ये सिर्फ इतना नहीं है। तो सैंग कहता है, तुम इसे प्रूफ कर सकते हो कि तभी वह मेंगहुई आ जाती और कहती है, तुम्हारे बारे में क्या, क्या तुम इसे प्रूफ कर सकते हो, मुझसे प्यार करते हो या तुम अपना कर्ज वापस कर रहे हो जैंगजू? आगे वो लोग छत पर जाकर बात करते हैं। तो सैंग कहता है, तुमने पहले ही मुझसे शादी कर ली है, तुम मुझे तलाक नहीं दोगी। तो मेंगहुई कहती है, सही, लेकिन अगर मुझे सच्चाई शुरुआत में ही पता होती शायद मैं तुमसे कभी भी शादी नहीं करना चाहती। तो सैंग कहता है, तुम्हारा क्या मतलब है, तुम मुझसे प्यार नहीं करोगी? यदि तुम सच जानती हो।
मेंगहुई क्या हम पास्ट को भूल नहीं सकते और प्रेजेंट को बेहतर करते हैं? तो मेंगहुई कहती है, जब हम मिले तो मेरे चेहरे पे कोई स्कार नहीं था, मैंने तुम्हें डेट करने को कहा तो तुम्हें मुझसे वो फॉर्मूला चाहिए था। तो सैंग कहता हाँ। तो मेंगहुई कहती है, बाद में तुमने मुझे अच्छे से ट्रीट किया, फ्री में सैंपल टेस्ट दिया और मेरे लिए सर्जरी अरेंज किया, क्योंकि ये इसलिए था क्योंकि तुम्हें पता चला कि मेरे फेस पर वो स्कार था। तो सैंग कहता है हाँ। आगे मेंगहुई कहती है, तुम मेरी माँ से मिले और इतनी जल्दी शादी करना चाहते थे क्योंकि तुम्हें पता चला कि वो मिस स्कार वो लड़की नहीं है जिसे तुम ढूंढ रहे थे, वो मैं थी। तो सैंग कहता है, मेंगहुई सच में मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, इस स्कार से इसका कुछ लेना देना नहीं है। तो मेंगहुई कहती है, जब तुम रोज़ मेरे चेहरे पर वो स्कार देखते हो तो क्या फील करते हो? गिल्ट, सेल्फ ब्लेम्ड, रिग्रेट, कोई फ़र्क नहीं पड़ता ये क्या है, ये कुछ सुखद नहीं है, है ना? ये चेहरा वो है जो तुम्हें हर रोज़ याद दिलाएगा जो तुम अपनी लाइफ में सबसे ज़्यादा भूलना चाहते हो। जब भी तुम मुझे देखते हो तो तुम दर्द से छुटकारा पा सकते हो। शायद हम अब से दस साल से नफरत करने के लिए टर्न करेंगे। तो सैंग कहता है, मैं नहीं करूँगा। तो मेंगहुई कहती, लेकिन मैं अपने बारे में श्योर नहीं हूँ, मैंने अपनी पूरी कोशिश की, काश मैं दिखावा कर पाती, जैसा कुछ हुआ ही नहीं है। मैं इसे सीक्रेट रखना चाहती थी, लेकिन एक दिन मेरा प्यार तुमसे दूर हो जाता, मैं वास्तव में इसके बजाय तुमसे नफरत कर सकती। आगे वो लोग सो रहे होते तो मेंगहुई के सर में दर्द हो रहा होता है। वेल नेक्स्ट डे मेंगहुई पूरी तरह चेंज हो जाती है, दस साल आगे चली जाती है 2030 में। सैंग मेंगहुई को ऐसे देखकर शौक रहता है। तो मेंगहुई ऑफिस जाने को कहती है। तो सैंग जियांग को कॉल करके कहता है कि ऑफिस के सारे कैलेंडर, कंप्यूटर, मोबाइल सबका टाइम चेंज करके 2030 कर दो। तो जियांग और सारे स्टाफ इस काम में लग जाते हैं। आगे मेंगहुई सैंग ऑफिस जाते हैं तो सैंग मेंगहुई से पूछता है, आज तुमने मेकअप क्यों नहीं किया? तुम्हें तो किसी को भी स्कार दिखाना पसंद नहीं है, तुम किसी को दुख नहीं पहुंचाना चाहती थी। तो मेंगहुई ब्यूटी प्लस से पिक क्लिक करके सैंग को कहती है, जब ऐसे ऐप हैं तो मुझे मेकअप की क्या ज़रूरत और मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता किसी को चोट पहुंचे या नहीं। वेल आगे मेंगहुई ऑफिस पहुंचती है तो सब उसे अच्छे से ट्रीट करते हैं। इधर एक स्टाफ मैनेजर सू को रेजिग्नेशन लेटर पर साइन करने को कहती है ताकि वो इस कंपनी से जा सके, लेकिन तभी मैनेजर सू को पता चलता है कि मेंगहुई चेंज हो गई है तो वो साइन नहीं करती। मेंगहुई के पास जाती है तो सैंग कहता है तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो मैनेजर सू ऐसा प्रिटेंड कर रही होती कि वो यहाँ सालों से काम कर रही हो। तो मेंगहुई कहती ओके बाद में मीटिंग की इन्फॉर्मेशन ऑफिस में लेकर आना, और चली जाती है। तो सैंग मैनेजर सू को कहता है क्या मैंने तुम्हें जाने को नहीं कहा था? मुझे लगा तुम मेरे साथ हो, मैंने पहले ही सब क्लियर कर दिया था, तो फिर तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो मैनेजर सू कहती हूँ मैं बस तुम्हारी हेल्प करना चाहती हूँ। तो सैंग कहता है मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं। तो मैनेजर सू कहती है सैंग वो पहले से ही सोचती है कि मैं यहाँ हूँ, क्या तुम चाहते हो उसे सब बताना कि उसने गलत समझ लिया? वेल यहाँ मैनेजर सू सैंग को मैनिपुलेट करती है तो सैंग भी मान जाता है। आगे मैंगहुई ऑफिस की फाइल्स देखती है और कोई भी गलती चाहे किसी और की भी हो वो सारा गुस्सा मैनेजर सू पर निकालती है और उस पर फाइल फेंकती है। यहाँ का सीन देखकर आपको भी मज़ा आया होगा।
और सैन भी मैनेजर सू को thank you करता है और कोऑपरेट करने को कहता है। आगे सब मीटिंग में होते हैं तो मेंगहुई वेवई को कहती है, तुम्हारा स्किन काफ़ी अच्छा है, क्या ये इसलिए है कि तुम सिंगल हो? तो वेवई कहती है, क्या तुम इसका मतलब निकाल रही हो कि मैं सुई को दस साल में ठीक नहीं कर पाई? तो मेंगहुई कहती है, तुम दोनों एक ही वर्कआउट कर रहे हो कि तभी वहाँ जियांग आता है और कहता है, वेडिंग प्लानर आया है, वेडिंग का प्लान कंफर्म करने की। तभी सब चौंक जाते हैं कि तभी वहाँ वेडिंग प्लानर आता है और अपना प्लान बताता है और मेंगहुई को फ़ाइल देता है। तो सारे स्टाफ उसे पकड़ कर कोने में लेकर चले जाते हैं, लेकिन मेंगहुई वो फ़ाइल देख लेती है और कहती है, इसका क्या मतलब है? तो सैंग कहता है, देखो मेंगहुई, हमारी शादी को दस साल हो चुके हैं, तुम सोच सकती हो हमारी शादी की धूम, लेकिन मैं सोचता हूँ हमें अभी भी लगता है कि बस समाप्त हो गया एक महीने से कम समय में। तुम्हें पता है मेरा सबसे बड़ा पछतावा क्या है? हमने जल्दबाजी में शादी कर ली, मैंने तुम्हें ग्रैंड शादी भी नहीं दे पाया, इसलिए मैंने चुपचाप ये सरप्राइज़ बनाया। तुम, मुझे उम्मीद है तुम इसे पसंद करोगी। देखो मैंने जानबूझकर दस साल पीछे वाली डेट रखी है। तो सारे स्टाफ ताली बजाने लगते हैं। तो मेंगहुई कहती है, और क्या सरप्राइज, शादी करके डिवोर्स? तो सैंग कहता है, क्या तुम मजाक कर रही हो, हम दोनों के बीच सब ठीक है और डाइवोर्स? तो मेंगहुई कहती है, सैंग ये बेकार है, क्या तुम इसे नहीं देख रहे, मैं तुम्हारे लिए पहले ही मर चुकी हूँ। सैंग ये संघर्ष करना बंद करो, दस साल पहले ही तुमने मेरा बकाया वापस दे दिया, मैं तुम्हें डिवोर्स नहीं दे सकती। हम सभी को मालूम है हमारे बीच कोई प्यार नहीं, शादी की नींव सिर्फ मेरे चेहरे पर निशान के कारण है। तुमने मुझसे इसलिए शादी की क्योंकि तुम्हें मुआवजा देना था, लेकिन दस साल बीत चुके हैं, हमारी लाइफ उबाऊ है, दो लोग जो एक दूसरे को देख नहीं सकते, हम केवल एक दूसरे को अपसेट करेंगे। तो सैंग कहता है, मैं तुम्हें देख नहीं सकता, मैं सचमुच तुम्हें प्यार करता हूँ। तो मेंगहुई कहती है, तुम इसे कैसे प्रूफ करोगे? आगे सैंग उसे वो जगह ले जाता है जहाँ उन दोनों ने किस किया था, जहाँ उन दोनों की रिलेशनशिप स्टार्ट हुई थी। वेल आगे सैंग उसे हर वो जगह ले जाता है पर कुछ नहीं होता। तो मेंगहुई उसे क्लॉ मशीन से डॉल निकालने को कहती है, पर सैंग नहीं निकाल पाता। आगे मेंगहुई घर छोड़कर जा रही होती है तो सैंग उसे रोकता है, पर वो नहीं रुकती। तो सैंग कहता है, ठीक है, लेकिन तुम होटल मत जाओ, मुझे टेंशन होगी। आगे सैंग मेंगहुई को डॉक्टर सुई के घर पर ले जाता है और डॉक्टर सुई को कहता है, मैंने तुम्हें दोबारा परेशान किया, सॉरी, और जाने लगता है। तो सुई कहता है, मुझे क्या करना चाहिए? तो सैंग कहता है, तुमने फिर से वही किया, तुम हमेशा सब कुछ के लिए मान जाते हो जब भी मैं तुमसे फेवर माँगता हूँ। क्या तुम नहीं जानते लोगों को कैसे मना करना है? रियल भाई टाइम टू टाइम लड़ते रहते हैं, तुम्हें क्यों कोई फीलिंग नहीं है? मैं अभी मेंगहुई को समझाना शुरू करूँ तो वो नहीं बता सकती मैं उससे प्यार करता हूँ, फिर भी मैं दोषी हूँ, जैसे मैं नहीं बता सकता। क्या तुम सच में मुझे अपना भाई मानते हो या अभी भी मुझे मुआवजा देना चाहते हो? यदि हम बस एक साथ मिले मैं तुम्हें आसानी से माफ़ कर दूँगा, लेकिन इतने सालों में मैं तुम्हें सबसे अच्छा भाई मानता हूँ। मुझे क्या करना है? मैं तुम्हारे बारे में सोचने वाला पहला पर्सन हूँ। मैं तुम्हें दोबारा नहीं देखना चाहता, मैं इस बारे में दोबारा सोचूँगा। तो सुई कहता है, मैं नहीं जानता मैं तुम्हें कैसे प्रूफ करूँ। तो सैंग भी कहता है, मैं भी नहीं जानता। वेल इधर डॉक्टर ताओ सैंग को बताती है कि मेंग हुई की इस बार की विश डिवोर्स देने की है, बिना उसकी ये विश पूरी हुए वो ठीक नहीं हो सकती। तो सैंग कहता है, ये इम्पॉसिबल है, हमारी शादी को एक मंथ भी नहीं हुआ है, क्या तुम्हारे पास कोई और सोल्यूशन नहीं है? तो डॉक्टर ताओ कहती है, नहीं। वेल आगे वो लोग लॉयर को बुलाकर डिवोर्स लेने की तैयारी करते हैं। तो लॉयर कहता है, अगर कपल में किसी के पास भी मेंटल हेल्थ कंडीशन है तो प्रोसेस कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, इसे सॉल्व होने में बहुत टाइम लग जाएगा। मुझे उम्मीद है आप लोग समझ सकते हैं। तो मेंगहुई कहती है मेंटल हेल्थ कंडीशन तुम्हारा क्या मतलब है? तो लॉयर बताने ही वाला होता है, सैंग पेपर छीन लेता। तो मेंगहुई खड़ी हो जाती है और उसे कुछ अजीब लगने लगता है और कहती है ये किसे है स्ट्रेस डिसऑर्डर? तो सैंग कहता है मुझे है स्ट्रेस डिसऑर्डर। और यहीं पे एपिसोड ट्वेंटी खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
ਤੂੰ ਮਾਨਿਆ ਨਾ ਮਾਨੇ ਦਿਲਦਾਰਾ ਅਸਾਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਮੰਨਿਆ। ਤੂੰ ਮੰਨਿਆ ਨਾ ਮਾਨੇ ਦਿਲਦਾਰਾ ਅਸਾਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਮੰਨਿਆ।